सिरी सरत पादी दी प्रतिकुल्पती और जिनके बिछेश आगरा के कारण ही मैं इतने भव्व और सुंदर कारिकम में आप सब के दीच में आने को मज़ूर हुआ हमारे प्रमित्र प्रतिकुल्पती डाक्टर चिनिया पांडे दी खुल्पती शरी बल्राओ देवगान जी मज़ पर अपस्तित हमारे अईवाच्चित के मेर आधनी मनोसगर्द जी मेरे साथ आए हुए शरी प्रवप्ता भाग्ती जनिता पाच्चली शरी नदीन ठाकुल जी और बहन मेरा रतुडे जी हमारे प्रतिस की और यहां मुपस्तित सभी हमारे अतिती गाना, सभी आचारे गाना, आचारिया गाना, एवं जिनके निमित आज यह बहुत सांदार कारिकम और मुझे भी पहली बात ऐसे ज्यान दिक्षा के कारिकरम में समलित होने का उसर मिला, उसके यह तू आप सब बने हैं, आप सब मेरे पिरियर, सभी छात्रे यों छात्रा हैं, यहां कारिकरम में उपस्तित हमारे विश्विध्यलय के समी समस्त, अधिकारी गर्ण, करमचारी गर्ण, स्वयम से ओग बन्दू जो लगातार हमारे इस देव संस्कृति विश्विध्यलय, गायतरी परिवार, सांथी कोई, सब को लगातार बढ़ाने के लिए काम करते हैं इस कारिकरम में उपस्तित हमारे सभी अत्रकार मित्र, छायकार बंदू, मैं सबका, अपनी तरफ से सबका मैं आदिक स्वागत करता हूँ और जो हमारे आज छात्रे हम छात्रा हैं, जिनको जैसा अभी कुलादी पती जी कह रहे थे कि जिनको छे मैंने, साल भर, दो साल, पांच साल और कई सालों सालों तक, निरंटरता से यहाँ पर इस ग्यान की गंगोत्वी से ग्यान को लेकर अपने जीवन को सफले हम सातार करना है आप सभी को, मैं आज के सवसर पर बहुत सुपकामनाई लेता हूँ, बहुत बदाए लेता हूँ करोपर सम, मैं देज माता गायत्री के चरुड़ों में सीथ जुगा कर उनको प्रडाम करता हूँ ये मेरा परम सभाग्य है, कि मुझे उनकी इस पावंधरा और परम बैवावसाली मंदिर में आने का सभाग्य प्राप्त हुआ है सायती माता गायत्री के सित्धारक पिचार ग्रांतिय भियान के सुत्रधार बे मुर्ती तपोनिस्ट पंडिक फ्रीराम सर्मा आचारे जी को भी नमन करता हूँ, जिनके द्वारा रोपित बीच आज बड़ ब्रिक्ष काकार ले चुका है और विश्टो के असंग के लोगों को ग्यान और संसकार और प्रकास दे रहा है लगा था जैसा कि अभी चिन्मिया जी ने यहां पर बताया कि दुनिया के अनेकों अनेक देशों में आज इस जो ब्रिक्ष पंडिच स्रीजाम सर्मा जी ने लगाया था वो सभी को प्रकास देने का और ग्यान देने का काम कर रहा है मैं आज निश्चित रूप से ये पहले इस प्रकार के समारों मा आके जिसमें हम आगे चलकर बेदों का भी अध्यन करेंगे हर्म का भी अध्यन करेंगे सांसारी बहुत एक और तमाम प्रकार से आध्यात्मिक सभी आने वाले जितने भी हमारे पार्ठे करम होंगे उन सभी पार्ठे करमों का अध्यन करेंगे और इतिहास में ऐसे बिदले ही लोग हुए है जिन्होंने अपने बिचारों से करोड़ों लोग के जीवन को बतलने का काम किया है और प्रम्पूज पंडिश्रिग्राम सर्मा जी ने वो एक ऐसी डुबूती थे जिनका सम्पून जीवन भारत के सांस्कृतिक पुनरोथान के समर्थित रहा और करोडों करोडों लोगों के अंदर उन्होंने एक विचार की करांती का सुत्रपात किया आज जहां हमारे देश के एसुसी प्रधान मंत्री मोदी जी के नेतोत्तों में आज पूरा पिस्तो भारत की ओर देखा है इसका उधारन है 21 जून को पूरी दुनिया के अंदर आज योग दियोस मनाया जाता है कि नया भारत है और पंडिक प्रिजान सर्माजी ने वो भी एक ऐसी गुभूती थे जिन्होंने उस समय कभी इसकी कल्पना किये होगी जो आज साक्षात रूप से भारत के करोडो करोडो लोग तो उसको अपना ही रहें आज दुनिया के देश भी उसको अपना रहें उसको मान रहें उन्होंने मंत्र दिया कि हम बदलेंगे युग बदलेगा उस तनोंने जो समाज में जन्जार्पी लाने का पुनित कारे किया इसके लिए मैंसा मानता हूँ कि आने वाली हमारी सब्वी प्रिणिया कि उन्होंने वास्ताव में समाज को बदलने का काम किया है माता गायतरी वा यग को घर में पेसापीत करने का काम हूँ के मात्यम से हुँआ जन सक्टी का सरक्ष्ण युवाउं को संकृत करने का चय? आज पंडित से राम सरमा जी के शिद्धान्तों पर चल कर किया जा रहा है यही कारण है कि उन्हें आध़नी भुक्त के विश्वामित्र की उपादी से भी अलंकरत किया गया और उनके द्वारा इस्ताफित के खावन शांतिकुन जहां आज करोडों करोडों लोगों को युद्च इत्मा देने का काम कर रही है और एक गंगोत्री का रूप नी चुकी है आज उसी महामनीशी के आदर्सों पर इस्ताफित इस देव संस्क्रिक्टी विस्विद्याले के रूप में ये विस्विख्याद सिक्षा के इंद्र नेतिक मुल्यों पर आधारित रोजगार प्रक्षिक्षा देने का अनुपाम कारेवी कर रहा है मैं इस संस्क्रिक्टान से जुड़े हुए सभी स्वेम सेवकों को भी सादूबाद देता हूँ आसा करता हूँ कि उनके उचित मार दस्षन में लगाता काम होता रहेगा एक बात मैं आप सबसे जरूर कहना चाहूँगा कि जो हमारे बिद्धार्थी हैं जिनको आगे बरसों बरसों तक जिसको हमारे देश के ससी प्रधान मंतरी जी ने अमरत काल का नाम दिया है उस अमरत काल में जो नए भारत का निर्मान है उन नए भारत का निर्मान करने का काम किसी के जिम्में है किसी की जिम्मेदारी है वो हमारे आज के जो आप सब शात्रे यूंद शात्राये हैं जिनको यहां ज्यान दिख्षा मिली है उनी को इसको आगे बराने का काम करना है एक बात अगर मैं यह सोचूँ मेरे मन में यह बिचारा है कि मैं बिध्यारती बन जाऊं आपके साथ बैठकर मैं पढ़ाई कर लो तो मैं कर सकता हूँ क्या आप लोग भूले जरा यह चिन्मेह जी सोच ले अलाकि फुल्पति हैं अगर वो सोच ले तो पढ़ सकते हैं क्या वोलिये हाँ या ना नहीं पढ़ सकते हैं क्योंकि वो आयू आगे चली गई है तो इसलिए जीओन में अगर कोई सबसे महत्त्पूर्ण है जिसका अमूले नहीं है यह अमूले है वो क्या है समय है इसलिए ये जो समय है और अभी मैं सुन रहा था खुलादी पती जी को, चिन्मिया जी को और सरद जी को तो सब ने इतना सूच्म में, संचिर्प में इतना सारा ग्याम का भंडार हमारे सामने रखा उन्होंने कहा कि यहां आप लोग आए नहीं है यहां आए नहीं है आप लोग उन्हें ध्यान से सुना क्या बुला उन्होंने आप लोग बता दीजिए मुझे बुलाए गया है आप लोगों जैसे करोडो करोडो लोग करोडो करोडो हमारे पिरिये चाप रहें सात्राएं हैं हमारे बेटे हैं बेटिया हैं तो उसमें से आप हजारों ही लोग क्यों हैं यहां पर आप हजारों लोग इसलिए हैं कि आपको बुलाया गया है अपने आपको अपने आप पाप सहुआ के साली मानी है और अग जिस बिस्वे देहलाय का नाम देव संस्कृती होगी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप सब इस तांडर में बैठे हैं इस दिब्डे इस्तान पर बैठे हैं तो आप पर बहुत बड़ी दिश्क्रपाय है इसलिए आप लोग यहां पर बैठे हों अन्यता बहुत चाहते हुए भी बहुत कुछ चाहते हुए मन में इच्छा रखते हुए कि हमें भी अध्धिन के लिए जाना है हमें भी वहां पढ़ना है हमें भी वहां रहना है ऐसे विचार बहुत हमारे बेटे बेटियों के मनमा आते हूंगे आये हूंगे लेकिन उनको बुलाया नहीं गया आप लोगों की समझ मा आ गया ना मैं क्या कह रहा हूं तो जब आप लोगों को यहां बुलाया गया है तो आप लोग यह मारिये कि आप लोग बिसिष्ट कार्य के लिए बने हैं जहां आप लोगों ने यहां अच्छा अध्धन करना है और अध्धन करने के बाद जब यहां से आता संपूर अध्धन पूरा हो जाए उसके बाद उस अध्धन को लोगों को जो ग्यान है अब करोड है जो आपने सिच्छा यहां पराप्त किये वो अन्या लोगों को भी और हज्जारों करोड को को तक यह गंगोत्री पूत्र पुदिपरदें में शुरू की है और गंगोत्री प्रवार हमान रहने ते हैं लगातार बैसे रहने तदे हैं इस ने खिरुड़ आपकर मैं इतना तो दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप यहां आ गए हैं और आप बुढ़ाएं गए हैं तो आप जब यहां से जाएंगे तो ग्यान तो आपके अंदर भरी जाएगा ग्यान भी भर जाएगा बिवारिक्ता भी आ जाएगी और सारे कोने जो कहां कहीं पर कमी होगी तो कोने भी पूरे हो जाएंगे लेकिन मैं एक बात इसमें जोड़ना चाहूँगा सब कुछ होने के बाद भी आप एक अच्छे मनुस्य के रूप में जाने जाएं इस हमेशा आपके ध्यान में रहेगा तो कहीं पर भी कोई गल्ती अगर कहीं होभी रही होगी तो उसको आप लोग ठीक कर लेंगे क्योंकि हम सभी लोग एक बात अच्छी तरह से जानते हैं कई बार क्या होता है अभी आप लोग बिध्यारती हैं, सिख्छारती हैं जिसके बारे में मैंने कहा कि ये कालखंड बार बार नहीं मिलता है एक बार निकल गया तो उसके बाद फिर ये कालखंड वापस नहीं आएगा ये समय वापस नहीं आएगा इसका कोई मूल्ले भी नहीं है ये बहु मूल्ले है तो जब ये वापस नहीं आएगा तो ये मान के चलिए कि आपको यहाँ पर एक तरह से साधना करनी है परिश्रम करना है और अपने आपको साधना है और अपने आपको साधने के लिए जहां यहाँ पर आचारे गड़न आचारी अंगर्ड, सारे लोग आपको जहां मारदर्षन देंगे, वहीं आपको स्वेहन का भी मारदर्षन करना है, अपना मारदर्षन स्वेहन करना है, कई बार ये लगता है हमको, बहुत बार बातों बातों में और ऐसी जो बच्पन होता है, आप सब का बच्पन ही है, इस तो थोड़ा जैसे आप लोग सिख्यारती हैं न शिख्यारती हैं विध्यारती हैं तो मैं थोड़ा सा आप लोगों से बड़ा मानता हूं आई हूं अपने आपको बहुत ज्यादा नहीं और राज़ीती के छित्रम में मैं अपने आपको अभी सिख्यारती और विध्यारती ही मैंने कितनी साधना किये ये आप से ज्यादा कोई नहीं जानता है न तो आपके आचारे गण जानेंगे ना माताजी जानेंगी ना पिताजी जानेंगे ना हमारे गुरूजन जानेंगे या तो आप जानते हैं या सीधे सीधे वो उपर वाले जानते हैं दो से कोई नीचिपा सकता दो से कुछ नहीं चिखता है पहला स्वयम से और दूसरा उपर वाले से तो इसलिए हम दुनिया को कह सकते हैं कि हमने बहुत अध्यन कर लिया बहुत हमने परिश्रम कर लिया कई बार होता है वैसे यहां इसको बताने की आऊ सकता नहीं मैं अभी एक दिन अकेडमी में गया था लाल बाहदु साथ जी अकेडमी वहां मैंने उनको कहा जिसमा आई-एस परिशिक्सु निकलते हैं जहां तो मानि प्रधान मंत्री मरेंदर मुदी जी ने उन सभी को कहा है कि आने वाले पत्चीस सालों के लिए इस सम्मिसन कर्मयोगी के रूप में निकल रहे हैं जो नौ भारत का संकल्प लिया है नए भारत का संकल्प एक भारत त्रेस भारत का संकल्प समर्थ भारत सक्तिसाली भारत समर्थ भारत और पूरी दुनिया का नित्वत्यों करने वाले वारत की जो कल्पना और गड़ने का काम मोदी जी कर रहे हैं उस भारत को बनाने में आप सकता बहुत बड़ा युगदान होने वाला है जहां आये स्वर्शिक्षिक्षा होने वाला है तो मैंने उस कारिकरम में उनसे कहा कि भगवान के घर में दो एक एकॉंट होता है एकाउन जानते हैं ना बैंक में सभी का एकाउन्ट होता आप तो क्योंकि प्रधान मत्य जी ने सब ज़िए ज़न धन खाता खुलवा भी आ था और बिना पैसे खेए एकाउन्ट फुल जाता सबका खुला था नहीं अभी खुला है अगर नहीं होगा तो आप खुलवा देंगे एकाउंट तो भगवान के घर में इकाउंट खुलता है हम लोगों कर सबीकाउंट है जो हम अच्छा काम करते हैं अच्छे करम करते जाते हैं लगा तार जो हमारा एक धर्म का मारग है कर्म का मार्ग है उस मार्ग पर हम काम करते जाते हैं काम करते जाते हैं अच्छा करते जाते हैं प्रोप्तार करते जाते हैं तो उस एकाउंट में लगाता पैसा क्या होता है उसका एकाउंट बढ़ता चला जाता है यानि कि बैंड बैलेंस ज्यादा होता जाता है खूब बड़ा बन जाता है और कहीं हम काम खराब करते हैं कई बार गल्टियां जीवन में सबसे हो जाती है लेकिन जो जानते हुए गल्टी करते हैं तो ऐसे हिमें जो भगवान का एकाउंट होता है वो एकाउंट क्या होता कम होता चला जाता है क्या बोलते डेविट हो जाता है कि क्रेडिट हो जाता है तो इसलिए हमारे को यह भी ध्यान में रखना है कि हमारा वो एकाउंट बढ़ता जाए बढ़ता जाए बैंक वैलेंस हमारा बढ़ा रहे उसे मैं एक बात और कह सकता हूँ कि वो एकाउंट अगर आपका बड़ा रहेगा तो वो इस जीवन में तो काम आएगा या आएगा आने वाले आपके जितने जीवन होंगे सारे जीवनों में उस एकाउंट का जो बैंक बैलेंस है वो आपके काम दिरूब आएगा से आप सभी के अंतर निहित दिब्ब सक्ति को जागरित करने की जो प्रक्रिया सुरू हुई है मैं आप सभी को इसके लिए बहुत बढ़ाई देता हूँ कि पूज्य आचार जी ने नारा दिया था कि छात्र राष्टर के भागे विधाता है अध्यापक है यूग निर्माता आज से आप संकल्ब ले लिजे कि आज से आप राष्ट का भाग लिखने का अती बिसिश्ट और अती महत्रपूर कारे करने जा रहे है और मैं आप सभी को आज इस उसर पर अपनी सुकामें प्रिसिद करता हूँ और आता करता हूँ कि आने वाला जो भारत का अमरत काल है उस अमरत काल को सड़ी मक्षरों में लिखने का काम आप सब के माद्यम से होगा और मुझे पुरा विश्वास है कि आपने देखा होगा एक मन के अंदर आप यहां से आज से इतने सारे आज खुलादी पती जीने हमारे कुल पती जीने पर्ती कुल पती जीने सब लोगों ने आपको आज जियान दिखचा कि इस कालिकरम से आपको जहां उसा परदान किया है और यह उसा आप सब को उर्जा परदान करेगा और यह उर्जा आपकी आने वाले समय में भारत के सोड़ी मक्षणों को लिखने के लिए यह उर्जा लगातार प्रभावमान रहेगी और साथी साथ जो हम सब चाते हैं और आपने देखा होगा पिछले हम दुनिया के देखों में अला कि यहां तो बिदेखों से ठी ठात्रा आये हैं लेकि मैं भारत की बात कर रहा हूँ कि दुनिया के देखों में हमें जहां एक पिछले बूमाने जाना लगा था आज भारत दुनिया के देखों में निटुप्तु करने वाले भारत के रूप में जो है दुनिया के देशों के सामने आ जाए इसका उदारन आप एक बहुत सारे खित्रे से हैं जिन में भारत आज दुनिया का निटुप तो कर रहा है पिछले दिन नो रूस विक्रियन युद्ध हुआ था और उस रूस विक्र भारत का तिरंगरा अपने कंधे पर लेकर अपने हाथ में लेकर जहां युक्रेन की सीमाओं को पार कर रहे थे अपने बतन आने के लिए तैयार हो रहे थे वहीं दुनिया के ऐसे देश की जो हर समय हमसे लड़ते रहते हैं जो हरत हमें कहीं न कहीं सज्जन पर करते रहते हैं दुनिया के ऐसे देशों के बच्चे भी वहां से सुरक्षित निकलने के लिए भारत का घंडा अपने कंधों पर लेकर चुल रहे हैं यह नया भारत बनाने का काम आज हमारे देश के एससुई प्रधान मंतरी मोदी जी के नितुत्म हो रहा है मैं आप सबसे आज के अउसर पर यही कहना चाहूंगा कि आने वाला समय आपका है आप आने वाले समय के करणधार हैं उसी तरीके से अपने को साधना है और इतना सुन्दर आपको जहां यह समय मिला है यह कालखंड मिला है अध्यन का कालखंड यह आप मैं पुन्हा आप सभी को बहुत अपनी करफ से सुपकामनाई देते हुए, बहुत बजाई देते हुए, कि आप सब लोग यसुष्की हों और जीवन के हर फिक्र में आपको सफलता मिले, मैं कुलपती जी का, हमारे पर्ति कुलपती अरेन चिन्मिया जी का, सभी का मैं कि अपर्ताद करते हुए, और गुरदेव को प्रणाम करते हुए, उनकी पावन दिवी च मिल्टी जीवन कि उनकी उपस्कितिسी को प्रणाम करते हुए, अपनी बारए लोग विराम देता हूं, बहुत भुत धन्यवार्देवा से, जो युवाउं से समवाद करने में सभ इनको जाने जाता है कि हमारे मानिय मुक्ष मंत्री जी ने बड़ा वैसिस्ट मारदाशन हम सभी को प्रदान किया, इसके लिए एक बार पुना से अपनी करतल दोनियों के मार्जम से आपका अभार करते हैं, अब यहाँ पर जो हमारे नौ प्रवेशी छाथ शातों में से कि यहाँ पर प्रतीक जिन वितरन का कारे होगा, हमारे वॉलिंटियर से निवेधन है, एक रुपे हमारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स और कुछ हमारे प्रतीक रूप में विद्यार्थी यहाँ पर आएंगे, आप सभी विद्यार्थी जब अपनी जगा पर बने हुए ह तो आप